नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें कि आए दिन काफी चर्चे में था जियो प्लान और एयरटेल रिचार्ज को लेकर के। लोग काफी चिंतित थे कि आखिर रिचार्ज बढ़ जाएगा तो जो आए दिन लोग नेटफ्लिक्स पे मूवीज एंजॉय करते हैं, कई वीडियोस डाउनलोड करते हैं, उन्हें अब डाउनलोड करने में कई पैसे और अपनी जेब ढीली करनी पड़ेगी। जी हाँ, अंबानी जी ने जियो का रिचार्ज बढ़ा दिया है। आपको बता दें जो पर महीने आप कम पैसों में रिचार्ज कर लेते थे, अब आपको उससे भी ज्यादा देना पड़ जाएगा। कई यूजर्स वहीं इस चीज का आनंद भी उठा रहे कि अब तो मूवी डाउनलोड करने वालों की वाट लग जाएगी। वहीं कई यूजर्स कह रहे कि अच्छा हुआ कि रिचार्ज महंगा हो गया, क्योंकि आए दिन कहीं ना कहीं रिचार्ज के दाम कम होने से लोग हर रोज एक जीबी दो जीबी एक्स्ट्रा रिचार्ज करके फिल्मों का एंजॉय करते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है, क्योंकि दाम बढ़ेंगे तो लोग एक बार जरूर सोचेंगे रिचार्ज करने में। आपको बता दें कई लोगों का वही कमेंट सेक्शन में कई लोगों ने ये भी कहा, वहीं कई यूजर्स का कहना है कि मुकेश अंबानी अपने बेटे अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट के शादी में सारे पैसे लगा रहे हैं, जो अब जियो के रिचार्ज महंगा करके हमसे उसका मुआवजा ले रहे हैं। जिस तरह से आए दिन वो प्री वेडिंग पोस्ट वेडिंग कर रहे हैं, अपने बेटों की शादियों में विदेशी कलाकार और संगीतकार को बुला रहे हैं और एक यूजर से पब्लिक से पैसे खींच रहे हैं। ऐसे कई तमाम सोशल मीडिया पे लोग यूजर्स कमेंट करें, ये काफी खुशमिजाज टाइप की एक मजाकिया तौर पे लोगों का कमेंट है। तो आइए जानते हैं कि और क्या-क्या चेंजेस आए हैं रिचार्जों में। जियो और एयरटेल ने अपने रिचार्ज प्लान की कीमत को रिवाइज कर दिया है। वही कंपनियां पहले ही ऐलान कर चुकी थी कि वे 3 जुलाई से नई कीमत को लागू करेगी और ऑफिशियल वेबसाइट पे भी नई कीमत आ गई है। अब यूजर्स को नए रिचार्ज पर ज्यादा जेब ढीली करनी पड़ेगी। आपको बता दें कि जहां जियो का पहले दिन 28 दिन की वैलिडिटी वाला सबसे सस्ता प्लान था एक सौ पचपन रुपए, वहीं अब ये प्लान एक सौ नवासी रुपए का है। जी हां, आपको और बता दें कि वीआई अपने प्लान की नई कीमत 4 जुलाई से बढ़ाने जा रहा है। वहीं एयरटेल ने सभी प्लान की कीमत में करीब 10 से बीस प्रतिशत तक का इजाफा कर दिया है। वहीं एयरटेल ने अपने प्लेटफॉर्म पर कई प्लान को रिवाइज कर दिया है। यहां पहले चार सौ पचपन रुपए में चौरासी दिन का प्लान था, लेकिन अब उसे कंपनी ने रिमूव कर दिया है और इसके अलावा सत्रह सौ निन्यानवे रुपए का भी प्लान रिमूव कर दिया है, जो तीन सौ पैंसठ दिन की वैलिडिटी देता था। वहीं बता दिया जाए कि जियो प्लेटफॉर्म पर सबसे सस्ते रिचार्ज प्लान प्रीपेड सेगमेंट के अंदर वैल्यू कैटेगरी में मिलती है। अब कंपनी ने इसकी कीमत को रिवाइज कर दिया है और नई कीमत के साथ प्लान को लिस्टैगर कर दिया है। वहीं जियो का सबसे सस्ता मंथली रिचार्ज प्लान एक रुपए का है। इस प्लान की कीमत एक सौ नवासी रुपए है। इसमें 28 दिन की वैलिडिटी मिलती है और इसके अलावा अनलिमिटेड कॉलिंग और दो जीबी डाटा मिलता है। लेकिन वहीं बता दें कि जियो का चौरासी दिन की वैलिडिटी के साथ आने वाले सबसे सस्ता रिचार्ज प्लान चार सौ नवासी रुपए का हो गया है। इसमें चौरासी दिन की वैलिडिटी और अनलिमिटेड कॉलिंग का फायदा मिलता है। इसमें छह जीबी हाई स्पीड इंटरनेट भी मिलता है। यहाँ एक हजार एसएमएस भी एक्सेस कर सकेंगे। वहीं आपको बता दें कि एक साल का सबसे सस्ता प्लान के बारे में तो जियो की तरफ से सब, सबसे सस्ता एनुअल रिचार्ज प्लान अठारह सौ निन्यानवे रुपए का हो गया है। इसमें यूजर्स को 336 दिन की वैलिडिटी, अनलिमिटेड कॉल और 24 जीबी डेटा मिलता है। इसमें 3600 एसएमएस भी मिलता है। वहीं बात किया जाए एयरटेल ने भी हटा दिया अपने सबसे सस्ते प्लान को, तो आपको बता दें कि जियो के बाद अब एयरटेल ने भी अपने प्लेटफॉर्म से मंथली चौरासी दिन और एनुअल कैटेगरी के सबसे सस्ते प्लान की कीमत को रिवाइज कर दिया। अब 28 दिन की वैलिडिटी, अनलिमिटेड कॉल और दो जीबी डेटा वाले प्लान की कीमत एक सौ निन्यानवे रुपए है। वहीं एयरटेल का चौरासी दिन की वैलिडिटी, 626 डेटा और अनलिमिटेड कॉलिंग वाले प्लान की कीमत पाँच सौ नौ रुपए कर दी गई है। वहीं एयरटेल का सबसे सस्ता एनुअल रिचार्ज प्लान उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए का हो गया है। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से जियो और एयरटेल ने साथ मिल करके अपने दामों में बढ़ोतरी की है, जिस तरह से एक महीने की वैलिडिटी से लेकर के, अ, सालों वाली वैलिडिटी की प्लान में भी चेंजेस आ गए हैं। अब यूजर्स को अगर अपना फोन रिचार्ज करना होगा तो उन्हें अपनी जेब ढीली करनी पड़ेगी, यानी ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे। वहीं पहले की बात की जाए पंद्रह रुपए में एक जीबी वहीं जियो देता था, तब उसमें भी बढ़ोतरी होगी। आपको बता दें कि अब उसकी भी प्लान में चेंजेस आ गए हैं, यानी एक जीबी के लिए आपको उन्नीस रुपए यानी चार रुपए बढ़ाकर देने होंगे। तो आज के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए, तमाम न्यूज़ों के लिए बने रहिए ek news 24 पर। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए। धन्यवाद।